असलो के नमश्कार मेरा नाम मऊइंख खान और सभी प्यारी प्यारी माता भेहनों का और प्यारे भाईयों का इस चैनल के अंदर बहुत बहुत इस देगी जीसे और 맞ता हमέно और बहुत से मेंसेज ऐसे भी आ रहे हैं कि कुछ ऐसा बताईए जिससे हम अपने प्रेमी को दूसरी इस तरी से अलग कर सकें अपनी बॉइफ्रेंड को किसी दूसरी लड़की से अलग कर सकें बहुत सारे ऐसे मेसीज दा रहे हैं कि हमें कुछ ऐसा आसान सौपाई बता जीजिए जिससे हम अपने पार्टनर को किसी दूसरी लड़की से अगर वो किसी दूसरी लड़की के पास चला गया है तो उसको हम अलग कर सके तो मै आज आप लोगों के डिमांड से वही आपको बताने वाला हूँ सिर्फ एक रोटी जैसे कि आप देख रहे हैं यह रोटी है रोटी पर नाम लिखकर आप दो लोगों को 1 दूसरी के खिलाफ कर सकते हैं दो लोगों को हमेशा के लिए अलग कर सकते हैं किसी आप इस काम करोगे तो एक इस्टार्टिंग होती है। इस उपहन सो की इस इस्टार्टिंग कोती है। से खिलाफ ही रहते हैं और जब वो एक दूसरे से खिलाफ हो जाएंगे तो हमेशा मेशा के लिए एक दूसरे से पास रहना पसंद भी करेंगे और वो हमेशा के लिए एक दूसरे से अलग हो जाएंगे तो दोस्तों सभी दरसकों से रुक्यास जिसमें हमारे चैनल को सस्क्राइब भी नहीं किया है वो सस्क्राइब करें वीडियो को लाइक करें शेयर करें और आज काफी दादात में कमेंड्स थे कि हमें कुछ ऐसे बताईए तो ही मैं आपकी डिमांड से बताने वाला हूं रोटी पर नाम लिखकर मनुच चाटन कैसे किया जात है तो ध्यान से आपको देखना है किसको करते कैसे सबसे पहले तो आपको एक रोटी ले लेनी है और यह रोटी आपको पकी होई सिक्की होई रोटी आपको लेनी है अब आपको करना क्या है आपको जिसको अलग करना है जैसे कि ममता नाम है जो आपको ममता और आपका प्रे में एक दूसरे से एक हो गए और आप नहीं चाहते कि वह दूसरे से बात माने एक दूसरे के पास चले या आपका पती हो जिसको भी आप दो लोगों को अलग करना चाहते हो वो इस उपाय को आप कर सकते हो तो यहां आपको प्लस का साइन लगाना है और यहां मा का नाम लिख एक कोलम बना लिना है दो लाइन का इस तरीके से स्फिर एक लाइन इधर से और एक लाइन इधर से आपको खीच लेनी है जिसमें सभी में आपको नाइन लिखना है इस तरीके से सभी बॉक्स में नाइन आपको लिखना है इस तरीके से जैसे कि आप देख रहे हैं अब एक लाइन आपको इस तरीके से खीच लेनी है बिल्कुल आधी आधी रोटी इस तरीके से यहाँ पर जो लड़के का नाम है जैसे ममता आपके बीच मा गई थी आपके प्रेमी के अब लड़के का नाम है प्रेम तो यहां आप प्रेम लिखोगे इस तरीके से प्रेम प्लस प्रेम की यहां मा का नाम आपको लिखना है माता जी का नाम इस तरीके से और अभी आपको इसी तरीके से जैसे कि आपने बनाया था नो कोलम को बॉक्स दो लाइन कीच के इसी तरीके से आपको भी लाइन खीच लेनी है इस तरीके से और सभी बॉक्स में आपको नाइन लिखना है इस तरीके से नाइन लिखना है बस अब आपको जब आप इस तरीके से नाइन लिख दोगे तो आपको यहां से इसको बिलकुल यहां से बिलकुल अलग कर देना है इस तरीके से जो लाइन जा रही है इस लाइन को बिलकुल अलग कर देना है जैसे कि आप देख रहे हैं कि मैंने इन दोनों को एक दूसरे से जैसे नाम जो लिखा था आदी रोटी इधर करती है और आदी इधर करती है अब आपको करना क्या है दिहन से सुनना जब आप इन दोनों को अलग कर दोगे एक दूसरे से क्योंकि हमें मम्ता और प्रेम को अलग करना है हमेशा के लिए एक दूसरे के खिलाफ करना है ताकि एक दूसरे से बिल्कुल हमेशा के लिए अलग हो जाए अब आपको इस रोटी को जैसे आप देख रहे हैं इस रोटी को आपको इस पर घी लगाना है आपको घी लगाकर किसी भी काले कुत्ते को आपको इस रोटी को खिला देना है बस आपको इतना करना है वो इनसान वो व्यक्ति जिन दोनों का आप यहां पर नाम लिखोगे वो हमेशा के लिए एक दूसरे से अलग हो जाएंगे एक दूसरे के से लड़ने लगेंगे लड़ने के बाद अलग हो जाएंगे दूसरे के खिलाफ हो जाएगे, दूसरे के शक्रन भी लेखना पसंद नहीं करेंगे और हमेशा के लिए कि दूसरे से दूर हो जाएगे तो चलिए, आप, हम आप से विदा लेते हैं, इस उपख़े को करिए और इसमिस सफलता हासिल करिए और दोस्तों यदि आपको हम आपकी खिदमत में मदद के लिए हाजिर हैं यदि आपको कुछ समझ नहीं आया हो या आपको कुछ पूछना हो तो हमारा मकसद केवल यही होता है कि आपके हर मकसद से मदद की जाये तो आपके दिये हुए रंबर पे इसकी गुरु जी से जानकरी भी प्राप्त कर सकते हो इसी के साथ हम आपसे विदा लेते हैं मुलाकात हो भी अगली नई वीडियो के साथ